राधे राधे दोस्तों, जय राम जी की। आज बहुत दिन बाद हम दोनों मिले हुए हैं तो सोचा एक ब्लॉग बना ले, बहुत टाइम हो गया। तो ये देखिए हम लोग यूरिया डालने जा रहे हैं खेत में। ये देखिए खेत है, ये गेहूं का खेत है। हम लोग दूसरे खेत में जा रहे हैं। कुछ बोलना चाहोगे styambhai?
हाँ भाई, इस बार हमने चार बीज बोए हैं। एक लोकमन है, एक घर का ही बीज है लेकिन वो मुझे पता नहीं है, और एक 322 भी है, और एक और है वो हमारे बड़े भाई लेके आए तो उसका नाम नहीं पता। हमें दो का पता है, एक लोकमन और एक 322। इस बार दो फसल हमने अलग-अलग बोनी की है।
और एक श्री राम का है।
हम देखना चाहते हैं कि किसमें ज़्यादा उपज हो रही है। हमने ये तो बोया है लोकमन, जो ये बोनी की हुई है, इसका तो अच्छा फ़िलहाल भरा भरा खेत लग रहा है। अब जो बाल के बाद ही रिजल्ट पता चलेगा कि कौन कितना लंबी बाल बड़ी है या छोटी है, उसमें उपज का अंदाज़ा लगा सकते हैं फ़िलहाल में। और हम आप आखिरी में ज़रूर बताएंगे कौन सा बीज बढ़िया है कौन सा नहीं है। हम दूसरे खेत के नज़दीक पहुंच गए हैं, हम आपको दिखाते हैं 322 जो हमने बोया था वो वाला कैसा खेत है। तो अभी पड़ी है ओस, तो भीग गए हम पैरों से। ये वाला वो खेत है 322 बोया है जो, ये भी सही है। एक एकड़ में 70 किलो बताया था, 70 किलो की बोनी है ये। ये पास में चने, चने की भी बोनी की थी। ये खजुआ है, खजुआ वो होता नहीं है जिसमें खजुआ चना बोलते हैं, ये वही वाला चना है। और हम जा रहे हैं दूसरे में, जो श्री राम का बीज है, शायद 302 है, वो भी हमने बोया था। अलग-अलग वैरायटी बोई है जिससे हम पता लगा सके किसमें कितना दम है, किसमें ज़्यादा उपज है। किसान भाइयों को कम समय में कौन सी फसल ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगी बे-, बोने से, कौन गेहूं ज़्यादा निकलेगा, कौन कम निकलेगा, कौन बोना चाहिए कौन नहीं बोना चाहिए। तो हमारी चप्पलों में लग गई है लेट, चप्पल लग रहा है कि टूट ना जाए क्योंकि पानी लगा हुआ है खेत में। तो हम दिखाते हैं दूसरा खेत आपको। देखिए सुरेंद्र भाई पहुंच चुके हैं खेत में, नाजल की करेंगे पलटी, पानी कर रहे हैं हम, पानी भी लगाए हुए हैं। और दिखा रहे हैं श्री राम का, श्री राम का है श्री राम भाई। अयोध्या भी पहुँच बन, अयोध्या, अयोध्या का भी उद्घाटन है भाई। देखो भाई, ये श्री राम का बीज श्री राम का है भाई, श्री राम का तीन सौ दो। बहुत बढ़िया, बहुत घना पेड़ बना दिया। पहले जब बोया था तब तो दिख रहा था बहुत बिर्री बिर्री है, क्या हमें लग रहा था कि दब गई है फसल, दब गई है। लेकिन अब भाई बड़े होने के बाद पेड़े अलग ही दिखने लगते हैं। देखा जाए तो दोस्तों, जब हमने इसे बोया था तब बहुत बहुत ऐसा लग रहा था कि जैसे बहुत कम निकलने की फसल की उम्मीद लग रही थी। अब देख रहे हो खेत में पैर रखने को जगह नहीं, इतनी घनी हो गई है पिसी। और ये समथिंग साठ डिसमिल के करीब जगह होगी जिसमें हमने पैंतालीस पैंतालीस किलो बीज ही बोया है साठ डिसमिल में। हमारे सुरेंद्र भाई नोजल पलटते हुए, हम भी पलटवा देते, लेकिन हमारे चप्पल पहनने के कारण चप्पल उतार के भी जा सकते हैं यार, लेकिन ठंड में कौन घुसे यार। लाइक तो बनती है यार, किसान भाई के लिए इतनी मेहनत करते हैं, आप लोगों के लिए वीडियो डाल रहे हैं यार। चैनल सब्सक्राइब कर देना, सत्यम daily vlogger जो है इसमें भाई सुरेंद्र भाई भी हैं शामिल। खाद पड़ रहा है और वो हमने सरसमा बोया था। और ये हमारे बड़े ताऊ जी की फसल है जो कि उनने दवाई नहीं डाली है अभी कचड़े की। तुम देख रहे हो कितना सारा कचरा है। ध्यान नहीं रखते हैं, फसल लगाते हैं कुछ ध्यान नहीं रखते हैं। हमने भाई कचड़ा होते ही तीन दिन बाद ही दवाई डाल दी थी कचड़े की। कचड़ा देखा भाई कि हाँ कचड़ा है, तो तीसरा दिन ही हम दवाई लेके आ गए थे देखने के बाद, और हमने डाल दी। कह रहे थे दुकानदार कि चार से पाँच दिन में इसका रिजल्ट मिलेगा देखने को, कचड़ा मरता हुआ दिखेगा तुम्हें, और बाकी तो सब ऊपर वाली कृपा है। देखो भाइयों, ये रहा पूरा खेत, ये हमारा सरसमाई बोया हुआ है। ज़्यादा जगह में नहीं खेती की इस बार, कम जगह में की है। अलग अलग बीज बोए हैं देखने के लिए क्या कौन सी उपज है ज़्यादा फसल की, कौन से बीज में।